हेलो फ्रेंड्स, balcony garden का एक छोटी सी वीडियो ले आई हूँ फ्रेंड्स। तो इस टाइम मैंने क्या क्या लगाया है आप लोग ज़रूर देखिएगा, और इससे पहले देख लीजिएगा मेरी बालकनी से ऐसा व्यू आते हैं। तो देखिए आज बहुत दिन के बाद धूप निकली है, बहुत ही अच्छे से निकली है धूप। मेरे Plants बहुत हैप्पी हो जाएंगे। और देखिए फ्रेंड्स, यही है मेरी एक छोटी सी बालकनी। तो इसी में ही मैंने क्या-क्या Plants लगाया है और क्या-क्या तैयारी में है, तो यही शेयर करूंगी आप लोगों के साथ। तो आप लोग प्लीज़ एंड तक बने रहिएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने हिबिस्कस लगाया है, ये लाइट पिंक कलर हिबिस्कस है। देखिए बहुत अच्छे से <laughs> फ्लावरिंग हो रही है। आज तो बहुत सारे फ्लावर्स खिली है, हिबिस्कस चार चार खिली है। और ये है संग ऑफ इंडिया। पहले मैंने टेरेस में रखा था, बहुत बारिश हुआ तो मैंने बालकनी में ले आई। और यहाँ मैंने कुछ hanging प्लांटर्स रखी हुई है, तो hanging में ये लगाया हुआ है मनी Plants. देखिए बहुत ही प्रीति लग रही है, हेल्दी भी बहुत है। ये नीचे की तरफ देखिए कितनी लंबी हो गई है ये, और प्लांट काफ़ी बुशी भी हुई है और हेल्दी भी है। और ये है टेंगल हार्ट, तो इसको भी देखिए बहुत ही लंबी हो गई है ये भी, ये भी बहुत ही हेल्दी ही है, बुशी भी हुआ है। ये देखिए बिल्कुल घना हुआ है। और ये है पर्पल टर्टल वाइन, ये भी बहुत ही खूबसूरत है, बहुत बुशी हुआ है। ये देखिए मेरे गार्डन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिएगा। और यहाँ देखिए मैंने तैयारी कर रही हूँ, ये भी टर्टल वाइन है, ये देखिए बिल्कुल अलग है। ये पर्पल टर्टल वाइन के तरह नहीं है, ये काफ़ी अलग है। और ये है क्रीपिंग चार्ली, तो इसको भी मैंने ऐड किया है, ये मेरे दीदी ने दिया था तो लगाया। अभी छोटी छोटी से ब्रांचेस भी निकल कर के आई है, तो उम्मीद रखती हूँ आगे जाके बुशी होगा ज़रूर। तो और ये है वंडरिंग जियो, देखिए इसको भी लगाया है, नया ऐड किया है, मेरे पास पहले नहीं थी तो अभी मैंने ऐड किया है। तो एक ही जगह में ही मैंने रख दिया है फ़िलहाल, तो बाद में मैं शिफ्ट करूँगी। और ये इसी का प्लान क्या नाम है, नाम मुझे पता नहीं है, आप लोगों में से किसी को भी पता है तो प्लीज़ बता दीजिएगा, बहुत मेहरबानी होंगे आपकी। तो ये वेरीगेटेड है, मुझे बहुत पसंद आया तो मैं ले आई। और ये कोलियस होगा शायद, मैंने नया ऐड किया है। देखिए इसकी लीफ जो है बिल्कुल हार्ट शेप की तरह है, बहुत ही खूबसूरत। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है बिगोनिया। तो मेरे पास तीन कलर थे, तो बारिश के टाइम दोनों मर गया, तो इसको मैंने हैंग करके रखा था ऊपर, ऐसे ही हैंग करके रखा तो ये बच गया बारिश में भी। तो ऊपर हैंग करके रखा है तो इसलिए बारिश में भीगा नहीं, तो इसलिए ये बच गया। तो नीचे से बहुत अच्छे अच्छे से ये ब्रांचेस जो है निकल करके आई है, बहुत शाइन भी कर रही है इसके पत्ती जो है, इसके पत्ते बहुत खूबसूरत है। और इसके फूल का छोटी छोटी सी करके आते हैं, बहुत रंग में होते हैं ये। और कटिंग से भी ग्रो करवा सकती है आप लोग चाहे तो। तो यहाँ मेरा कुछ सिंगोनियम है, मैंने मिट्टी में भी ग्रो किया है और पानी में भी ग्रो किया। देखिए कितनी बड़ी बड़ी पत्ती है। मैं तीन चार दिन बाद बाद ही पानी चेंज कर देती हूँ, हफ्ते में एक बार पानी चेंज करने से भी हो जाती है। तो ये देखिए लाकी बेम्बू मैंने मिट्टी में लगाया है। और इस तरफ है ये देखिए पॉइंटसेटिया, तो इसको मैंने हैंग कर दिया है। मेरे गार्डन में बहुत सारा प्लांट हो गया तो इसीलिए जगह नहीं हुआ तो मैंने हैंग भी कर दिया कुछ Plants. तो इसमें सदाबहार है और पर्पल, पर्पल हार्ट, ये देखिए ये भी बहुत अच्छे से और भी अच्छे थे। तो बारिश हुआ था तूफान के टाइम नीचे गिर गया तो टूट गया। देखिए क्या क्या Plants मैंने रखा है। और ये भी कलियां आया है, ये नाइट क्वीन, तो नीचे गिर गया था, गिर के टूट गया, बिखर गया बिल्कुल। इसका कलिया भी है तो वो भी ख़राब हो गया था, मैंने फिर से यहाँ लगा के रखा है। और ये भी देखिए ये हैंग करके मैंने रखा हुआ था इस कोलियस को, तो वो भी नीचे गिर गया तो ये भी टूट गया। तो इसको ही मैंने फिर से दबा के <laughs> लगा दिया है। तो पॉट भी मुझे चेंज करना पड़ा, ये तो टूट गया। और ये है गोल्डन मनी Plants, तो इसमें मैंने लगाया।
और यहाँ ये नारियल गांव में ले जाना था तो अभी तक नहीं ले पाया, तो इसलिए यहाँ ही रखा। बहुत बड़ा प्लांट है ये, तीन साल में ही फ्रूटिंग होगा ऐसा बोला है नर्सरी लोगों ने। ये बड़ी वाली ग्रो बैग में लगाया हुआ है। और यहाँ कुछ बोतल में मैंने लगा के रखा है एग्लोनिमा को, देख सकती हो इसका ग्रोथ भी बहुत अच्छी हेल्दी है। और ये है एलामोंडा, मैंने कटिंग से ग्रो किया है, ये बच गया। और इसमें छोटी छोटी सी बालसम का सीड्स गिर गया होगा, ये भी हो गया है अभी। और ये है हाइड्रेंजिया, मैंने नया ऐड किया है इसको। और यह मैंने स्नेक प्लांट का कुछ कटिंग्स पानी में ग्रो करना है तो इसलिए मैं ट्राई कर रही हूँ। और ये है मेरा क्रिसेंथेमम गुलदाउदी, तो मैंने पिंचिंग करके रखा हुआ है। और ये भी सिंगोनियम है, मैंने नया ऐड किया है इसको भी, देखिए। और ये है धेलिया, तो मेरे पास बल्ब थी, कुछ बल्ब तो ख़राब भी हो गया है और जिन बल्ब अच्छी है तो इसमें स्प्राउट निकल के आई हुई है तो मैंने लगा दिया। और यह देखिए क्रिसेंथेमम है और ये हिबिस्कस है। ये हिबिस्कस देखिए मैंने कटिंग से ग्रो किया था तो ये बच गया अभी अच्छी से। ये लाइट पिंक कलर का है हिबिस्कस, डबल पेटल। और यहाँ भी मैंने कटिंग लगाई है, ये देखिएगा, ये लाइट पिंक है मगर सिंगल पपड़ी वाला, सिंगल पेटल। तो मैंने ये नया ही ऐड किया है, पता नहीं क्या होगा। तो और यहाँ मैंने क्रिसेंथेमम का कटिंग्स लगाया था तो मैंने रिपीट कर ली है और एक दो बची हुई है। और इसमें ही सुबह को ये पंछी चिड़िया आके बहुत खेलते हैं, बहुत ही खूबसूरत करके खेलते हैं। मैं ऐसे ही देखती हूँ घर बैठे बैठे। और यहाँ देखिए मैंने केलांचू कटिंग से ग्रो किया था तो ये भी बहुत अच्छे से चल रही है, ये देखिए बहुत सारे ब्रांचेस भी निकल के आई है, बाद में मैं शिफ्ट करूँगी। और ये भी गुलदाउदी ही है तो बाद में रिपोर्ट करूँगी। और इसका तो बहुत ही बुरा हाल है, ये जरबेरा का रेड माइट्स ने इतना अटैक किया। और यहाँ भी मैंने कटिंग्स लगाया है हिबिस्कस का, ये रेड कलर है, डबल पपड़ी। और ये देखिए हार्ट ऑफ जीसस उस दिन मैंने लगाया था तो अभी बहुत अच्छी से ये देखिए इसके पत्ती कितनी खूबसूरत लग रही है।
और ये पास दोनों एरिका पाम, ये इतना सा बड़ा हो गया है। और ये भी हार्ट ऑफ जीसस मैंने नया ऐड किया है। और ये विंटर के Plants है, इसमें कुछ फूल है तो मैंने ऐसे ही रख दिया। और देखिए यहाँ स्नेक प्लांट, ये भी अच्छे से ग्रो हो रही है, मैंने नया ऐड किया है तो इसीलिए बुशी नहीं हुआ है अभी तक। उम्मीद रखती हूँ आगे जाके होगा जो होगा ज़रूर। तो ये है रोज़, ये रेड रोज़ है, रेड नहीं ब्राउन है इसका। बहुत सारे बर्ड्स आई हुई है इसमें, बहुत अच्छे से। मैं टेरेस में जब रखती हूँ तो वहाँ इतनी सारे वो रेड माइट्स का अटैक हो गया था, तो मैंने इस प्लांट को बालकनी में ले आई। बहुत ही खूबसूरत मेरा फेवरेट कलर है तो इसलिए ये यहाँ ले आई और ये बच गई। और ये करेले छत पे लगाऊंगी। और ये है अमरंथस, मैंने गांव से ले आया है। ये भी बहुत अच्छे लगते हैं खिलने के बाद। और ये भी जरबेरा, ये देखिए कितनी बुरा हाल है। और यहाँ मैंने मिर्च भी लगाई है ग्रो बैग में। मैं ऐसे करके रखती हूँ तो बारिश तूफान आते वक्त ऐसे ही नीचे गिर जाती है। तो इस बार मैंने क्या किया, अच्छे से बांध के रखा है, अभी तूफान के बाप आने से भी नहीं गिरेगा नीचे। ये भी देखिए पर्पल हार्ट बहुत ही खूबसूरत लग रही है। और यहाँ मैंने क्रूतन लगाया था, ये भी तूफान के टाइम नीचे गिर गया था, ये भी इसका भी पॉट टूट गया। ये तो दो बार दो बार हुआ है ऐसा। तो इस बार मैंने वीडियो नहीं बनाया है तो इसलिए नहीं दिखा पाया आप लोगों को। और ये पीस लिली दीदी ने जो दिया था, ये भी चल रही है अभी, बहुत अच्छे से चल रही है। और इसका तो एक फूल भी आया है, ये देखिए बहुत ही प्यारी सी, देखिए। और यहाँ भी स्नेक प्लांट है, ये मैंने गांव से ले आया। मेरे पास दो टाइप का स्नेक प्लांट है, एक साइड में येलो येलो ऐसा है और ये पूरी ग्रीन है, तो बीच बीच में थोड़ा सा वाइट वाइट। और यहाँ कोलियास, कोलियास का कलेक्शन रखा है, मैंने एक जगह में ही रख दिया, बाद में मैं अलग अलग करके शिफ्ट करके लगाऊंगी, रिपत करूंगी। तो अभी ऐसे ही मैंने रख दिया कलेक्शन <laughs> के लिए। और ये एग्लोनिमा और सिंगोनियम, ये तो पहले दिखाया था आप लोगों को, अभी भी ऐसे ही है, फिर भी बहुत अच्छे चल रही है। और ये तो बहुत बड़ा हो गया है ये एग्लोनिमा, मैंने छोटे से पॉट में लगाया। और ये कैलांचू, और यहाँ देखिए मैंने गुलदाउदी का कुछ कटिंग्स लगाया था तो इसको रिपोर्टिंग किया। और यहाँ बहुत कुछ है इस एक छोटी सी पॉट में। ये गुलदाउदी है, कोलियस है, एक्जूरा है, इसके बाद केलांचू है, तरह तरह का जो प्लांट सब इसी में है। बाद में मैं शिफ्ट करूँगी, अभी फ़िलहाल मैंने ऐसे ही लगा दिया। तो यहाँ बेरीगेटेड भी है केलांचू। तो देखिए मैंने रिपोर्टिंग कर ली है गुलदाउदी विंटर के लिए। तो ये गेंदा ये रेड कलर का है, मैंने कटिंग्स यहाँ लगा के रखा है, बाद में मैं रिपोर्ट करूँगी। और ये भी हाइड्रेंजिया मैंने नया ऐड किया है, इसको भी मुरझा हुआ है, बिल्कुल ठीक हो जाएगी बाद में। तो यही है मेरा आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिएगा। Thank you.